गिल के साथ यशस्वी आएंगे या ऋतुराज करेंगे आरंभ? गिल के टीम में एंट्री लेते ही शुरू हुई माथापच्ची। आज दक्षिण अफ्रीका के साथ खेलेगी टीम इंडिया, उससे पहले टीम ही नहीं हो रही तय। कौन आएगा नंबर तीन पर, कौन करेगा ओपनिंग, सूर्या की कप्तानी में टीम पर मंथन। कोच से लेकर टीम मैनेजमेंट तक सोच में दावेदारों की बड़ी संख्या, मगर जगह सिर्फ ग्यारह की। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच आज से शुरू होने जा रहा है टी ट्वेंटी सीरीज। तीन मैचों के टी ट्वेंटी सीरीज का पहला मुकाबला खेलने आज दोनों टीमें डबलन के ऐतिहासिक किंग्समीड स्टेडियम में उतरेगी। यह मैदान युवराज सिंह के लिए प्रसिद्ध है। इसी मैदान पर युवराज सिंह ने 2007 के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में इंग्लैंड के खिलाफ छह छक्के जड़े थे। सूर्य कुमार यादव की कप्तानी में आज टीम इंडिया की यंग ब्रिगेड मैदान में होंगी। इस टीम में रविंद्र जडेजा टीम का मनोबल बढ़ाएंगे। सामने दक्षिण अफ्रीकी टीम होंगी, मगर दिक्कत यह है कि फिर असमंजस है टीम सिलेक्शन में, कौन किस पोजीशन पर खेलेगा यही तय नहीं हो पा रहा है। शुभमन गिल के टीम में आते ही ये तो तय है वो खेलेंगे। ऐसे में यशस्वी जायसवाल या ऋतुराज गायकवाड़ दोनों में से किसी एक को बाहर बैठना होगा। दोनों अच्छे खिलाड़ी हैं और बेहतरीन रन पिछले सीरीज में बनाया है। जायसवाल ने हाल में कंगारू टीम के खिलाफ पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज में 138 रन बनाए थे। वहीं गायकवाड़ ने 55 के एवरेज से 223 रन बनाए। ऋतुराज ने अपने जीवन का पहला टी ट्वेंटी शतक भी लगाया था, मगर शुभमन के आ जाने से इन दोनों खिलाड़ियों में से एक को बाहर बैठना होगा। ऋतुराज बढ़िया फॉर्म में है तो यशस्वी लेफ्ट हैंड बैटर है। अक्सर ओपनिंग में कोशिश होती है लेफ्ट हैंड और राइट हैंड का कॉम्बिनेशन बनाया जाए। टीम मैनेजमेंट ये तय करती है तो यशस्वी को शुभमन के साथ मौका मिल सकता है। दूसरी मंथन होगी विकेट कीपर बैट्समैन के लिए। टी ट्वेंटी सीरीज के टीम इंडिया की विकेट के पीछे कमान कौन संभालेगा यह भी तय करना होगा। ईशान किशन ने पिछले सीरीज के तीन मैचों में 110 रन बनाए हैं। वहीं ओवरऑल टी ट्वेंटी में उन्होंने 32 मैचों में 25.67 के एवरेज से सात सौ छियानवे रन बनाए हैं। ईशान किशन को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी मौका दिए जाने का सोचा जा रहा है। ऐसे में टीम उनके ही खेलने पर जोर देगी। वहीं जितेश शर्मा को भी टीम इंडिया ने हाल में रायपुर और बेंगलुरु के मैच में मौका दिया, जहां उन्होंने 35 और 24 रन बनाए। जितेश भी दावेदार है। नंबर तीन को लेकर भी माथापच्ची जरूर होगी। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ आखिरी दो मैचों में ईशान किशन नहीं खेले थे। नंबर तीन पर खेलने श्रेयस अय्यर उतरे थे, लेकिन पहले के तीन मैचों में ईशान किशन नंबर तीन पर खेलने उतरे थे। ऐसे में आज नंबर तीन पर किसे जगह मिलेगी? अगर ईशान खेलते हैं तो श्रेयस किस नंबर पर खेलेंगे? शायद चार नंबर पर। श्रेयस के बाद सूर्य कुमार यादव, रिंकू सिंह, रविंद्र जडेजा रहेंगे। आज शाम साढ़े सात बजे से मैच का आरंभ होगा।